रामू की कहानी। एक छोटे से गांव में रामू नामक एक लड़का रहता था। वह बहुत ही जिज्ञासु और शिक्षा प्रेमी था, लेकिन गांव में शिक्षा के साधनों की कमी के कारण उसे अधिक नहीं सीखने का मौका मिलता था। एक दिन एक यात्री गांव में आया, उसके साथ बहुत सारी किताबें थीं। रामू ने उससे पूछा, आप इतनी किताबें क्यों लाए हैं? यात्री ने हंसते हुए कहा, शिक्षा का सफर कभी खत्म नहीं होता। रामू की आंखों में उस व्यक्ति की बातों का प्रभाव बढ़ा। वह उससे कुछ किताबें मांगी और उसकी सहायता से पढ़ना शुरू किया। हर दिन रामू किताबें पढ़ता और नए जगत के लिए उत्साहित होता था। धीरे धीरे रामू का ज्ञान बढ़ता गया और वह अपने गांव में शिक्षा के प्रति जागरूकता फैलाने लगा। उसने अपने साथियों के साथ मिलकर एक स्कूल खोलने के लिए प्रयास किया। शुरुआती दिनों में लोग इस विचार को हंसते हुए देखते थे, लेकिन रामू का दृढ़ निर्धारण उन्हें हौसला देता था। उसने अपने संघर्ष को निरंतर जारी रखा और अंततः अपने सपने को हकीकत में बदल दिया। समय के साथ उनका स्कूल गांव के बच्चों के लिए एक शिक्षा केंद्र बन गया। रामू ने अपने सपने को पूरा किया और गांव में शिक्षा की राह में एक नई किरण जगाई। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सीमित संसाधनों के बावजूद भी अगर हमारी निरंतर प्रयास और आत्मविश्वास है तो हम किसी भी महत्वपूर्ण लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं। शिक्षा और ज्ञान का महत्व हमें हमेशा सीखने और बढ़ने के लिए प्रेरित करता है, चाहे हमारे पास जितने भी संसाधन क्यों न हो।